Hello friends, welcome to my YouTube channel civil maker. पिछली वीडियो में हमने प्रॉपर्टीज ऑफ बोगी कंपाउंड को पढ़ा था। बिल्डिंग मटेरियल का क्लास चौथा वीडियो हमने पिछली बार कंप्लीट किया था। यहाँ से हम लोग प्रॉपर्टीज ऑफ बोगीज कंपाउंड के बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन यहाँ पे किया था मैंने। आप इस वीडियो को ज़रूर देखें और इसके नेक्स्ट सीरीज को हम लोग आज कंटिन्यू करेंगे, जिसका नाम है प्रॉपर्टीज ऑफ Ingredient सीमेंट। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग आज इस वीडियो को कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ properties of ingredient of cement. तो सबसे पहले हम लोग का सीमेंट बनता कैसे है। एक्चुअली में हमने सीमेंट को बनाने का प्रोसेस जो है, इंट्रोडक्शन जो है बिल्डिंग मटेरियल से किया है और पहला क्लास में ही मैंने सीमेंट के इंट्रोडक्शन को वहाँ पे डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ बताया है। लेकिन क्लिंकर के बारे में आपको मिक्सिंग और ग्राइंडिंग में जो है बिल्डिंग मटेरियल का थर्ड और फोर्थ वीडियो को ज़रूर आप देखें, वहाँ से आपके पूरा एक्सप्लेनेशन मिलेगा जो आपको पूरे इस वीडियो को समझने में हेल्पफुल होगा। सीमेंट बनता कैसे है, सबसे पहले हम लोग क्लिंकर को लेते हैं, ठीक है, और क्लिंकर में हम लोग जिप्सम को ऐड करके उसको ग्राइंडिंग करते हैं। ग्राइंडिंग हम लोग दो प्रोसेस से करते हैं, या तो ट्यूब मिल के द्वारा कर सकते हैं या बॉल मिल के द्वारा कर सकते हैं। ठीक है, जब हम लोग ग्राइंडिंग करते हैं तो उसके बाद हमारा जो बनेगा वो आपका सीमेंट होगा। ठीक है, तो अब सीमेंट में फ्रेंड्स यहाँ से हम लोग देखेंगे, और सीमेंट अभी एक्चुअली में हम लोग कौन सा पढ़ रहे हैं, ओपी। अब यहाँ से देखिए लाइम, देखिए सबसे पहले जो होता है सीमेंट में हम लोग का पहला इंग्रेडिएंट जो होता है लाइम होता है। तो लाइम का हम लोग कितना क्वांटिटी रखते हैं, तो लाइम जो होता है एक्चुअली में 62% से 67% के बीच हम लोग सामान्यतः ले सकते हैं। ठीक है, लेकिन एवरेज वैल्यू के लिए हम लोग बात करेंगे 62% ही होगा। उसी तरह से लाइम के बाद हम लोग लेते हैं सिलिका। सिलिका का फार्मूला है आपका S I O two. S I A two जो इंग्रेडिएंट आपका रहेगा 17 से 22% और इसमें एवरेज वैल्यू की हम लोग बात करेंगे तो 22% होगा। ठीक है, उसके बाद आपका होता है एलुमिना। एलुमिना का हम लोग का इंग्रेडिएंट कंपोजिशन जो होता है क्वांटिटी में कितना लेना होगा, तो 3 से 8% लेते हैं और 3 से 8% में इसका एवरेज जो वैल्यू होगा आपका 5% होगा। उसी तरह से हम यहाँ पे लेंगे नेक्स्ट कैल्शियम सल्फेट, जो आप जैसे ही इसको पानी में डालते हैं तो ये क्या बनाता है आपका जिप्सम बनाता है। और जिप्सम का काम क्या होता है, सीमेंट के सेटिंग टाइम को बढ़ा देगा, ताकि हम लोग कंस्ट्रक्शन वर्क में के लिए डिजायरेबल शेप में बनाने के लिए हमको एक्चुअली में उतना टाइम मिल जाए। तो वो एक्चुअली में कैल्शियम सल्फेट ही है और इसके इंग्रेडिएंट कंपोजिशन जो 3 से 4% होता है और इसका एवरेज वैल्यू जो हम लोग लेते हैं 4% लेंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग का होता है F E two O three यानी फेराइट जो होता है। फेराइट एक्चुअली में हम लोग तीन से चार परसेंट लेते हैं और इसकी एवरेज वैल्यू की बात करेंगे तो तीन परसेंट हम लोग रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कंपोजिशन होता है आपका मैग्नीशियम ऑक्साइड। मैग्नीशियम ऑक्साइड बहुत ही फ्यू मात्रा में रखा जाता है, जिसका क्वांटिटी होता है 0.1 से लेके तीन परसेंट तक, और एवरेज वैल्यू की बात करेंगे हम लोग तो दो परसेंट लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सल्फेट के क्वांटिटी भी कुछ रखते हैं, तो सल्फेट जो होता है वन से थ्री परसेंट हम लोग रखते हैं। अब वन से थ्री परसेंट इंग्रेडिएंट जब सल्फेट का होगा तो उसमें एवरेज वैल्यू की हम लोग बात करेंगे तो वन परसेंट लेकर चलेंगे, ठीक है। अल्कलीज की बात करते हैं तो अल्कलीज भी आपका फ्यू परसेंटेज में होगा, सबसे लिटिल मात्रा में यही होगा आपका अल्कलीज होगा 0.5 से लेके 1.3 परसेंट, और इसके एवरेज वैल्यू की अगर हम लोग बात करेंगे तो एक परसेंट ही रखेंगे, इससे ज़्यादा वो 1.3 परसेंट तक ले सकते हैं, लेकिन 1.3 से ज़्यादा हम लोग नहीं ले सकते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखेंगे। और एक्चुअली में लाइम किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, तो यहाँ पे मैंने लिखा है कि लाइम जो होता है रिस्पॉन्सिबल होता है स्ट्रेंथ के लिए, तो यहाँ पे लाइम आपका रिस्पॉन्सिबल हो गया स्ट्रेंथ के लिए। सेकंड थिंग होता है hardness property in the cement. Cement में जो हार्डनेस आता है वो आपके लाइम के कारण ही आता है, तो लाइम आपका रिस्पॉन्सिबल बेसिकली किसके लिए हो गया, स्ट्रेंथ के लिए हो गया और हार्डनेस प्रॉपर्टी के लिए हो गया। मान लीजिए कि लाइम का क्वांटिटी हम लोग 67 परसेंट से कम रखेंगे तो उस समय क्या होगा, स्ट्रेंथ और हार्डनेस आपका घट जाएगा। स्ट्रेंथ और हार्डनेस आपका डिक्रीज करेगा तो ये सीमेंट आपका अनडिजायरेबल सीमेंट हो जाएगा। यानी लाइम के क्वांटिटी जितना हम लोग कम रखेंगे उतना ही स्ट्रेंथ भी कम हो जाएगा और हार्डनेस भी कम होगा, यानी डिजायरेबल शेप आपका देगा ही नहीं। लाइम का सेकेंड केस लेते हैं यहाँ से, तो अगर मान लीजिए कि लाइम का क्वांटिटी हम लोग 67 परसेंट कितना होता है, 62 से 67 परसेंट लेना होता है, ठीक है। लेकिन हम लोग क्या किए, 67 परसेंट से ज़्यादा ले लिए, तो उस केस में क्या होगा, इसका हार्मफुल इफेक्ट जो होगा आपका हार्डनेस एक्सेस मात्रा में होगा। हार्डनेस जब एक्सेस मात्रा में होगा तो ब्रिटलनेस होगा, जो मतलब दरारें पड़ती है या क्रैक्स जो आते हैं वहीं आना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होगा कि ड्यूरेबिलिटी जो है सीमेंट का आपका घट जाएगा, ठीक है। इस तरह से होता है, 67 परसेंट से ज़्यादा हम लोग लाइम के क्वांटिटी रखेंगे तो वहाँ पे ड्यूरेबिलिटी आपका कम हो जाएगा। इस सीमेंट को हम लोग अनसाउंड सीमेंट बोलते हैं, ठीक है। अनसाउंड सीमेंट बेसिकली क्या होता है कि सीमेंट कंक्रीट में लाइम का क्वांटिटी अगर 67 परसेंट से ज़्यादा है तो उसको हम लोग अनसाउंड सीमेंट समझते हैं, ठीक है। और जब अनसाउंड सीमेंट होगा तो आप समझ रहे हैं कि अनसाउंड सीमेंट में एक्चुअली में होता क्या है, हार्डनेस एक्सेस में होगा और टेम्परेचर आपका गेन करेगा। जब टेम्परेचर ज़्यादा गेन करेगा तो एक्सपेंशन होगा, मतलब फैलना शुरू होगा। जब इसका एक्सपेंशन होगा तो वॉल्यूम चेंज होगा, वॉल्यूम चेंज होगा तो आपका क्रैक्स भी बढ़ जाएंगे। जब क्रैक्स बढ़ेंगे तो आपका ड्यूरेबिलिटी आपका डिक्रीज करेगा, ठीक है। लाइम कितने टाइप के होते हैं हम लोग ये इसको देखेंगे, ठीक है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज़ मैं बताना भूल गया था, यहाँ पे देखेंगे सिलिका है, एलुमिना है, कैल्शियम सल्फेट हो गया, F E two O three हो गया, मैग्नीशियम ऑक्साइड हो गया, सल्फेट्स हो गया, अल्कलीज हो गया। तो इस सारे को हम लोग क्ले बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैं इस चीज़ को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ कि लाइम जो होता है एक्चुअली तीन तरह का होता है। पहला जो होता है आपका प्योर लाइम होता है, इसको प्योर लाइम बोलते हैं। प्योर लाइम में जो होता है हम लोग का लाइम के क्वांटिटी कितना रहेगा तो 90% से अगर ज़्यादा है, ठीक है। और क्ले जो है ऑब्वियसली बात है कि टोटल कंपोजिशन हम लोग का 100% होता है। अगर लाइम, लाइम का क्वांटिटी ही हम लोग 90% से ज़्यादा ले लिए तो क्ले का परसेंटेज जो होगा आपका कितना होगा, 10% से कम होगा, तभी तो होगा 90 प्लस 10 यानी 100 के आसपास। यानी इसका 90% से ज़्यादा लेंगे, 90% से प्लस लेंगे तो इसका 10% से लेस क्वांटिटी रहेगा, ठीक है। तो उस सीमेंट को हम लोग क्या कहेंगे, क्विक लाइम बोलते हैं, ठीक है। इसका सेकंड नाम हो गया क्रीम लाइम, ठीक है। अब सेकंड में हो गया आपका extra pure lime. Extra pure lime नाम से ही आपको पता चल रहा है कि इसमें और ज़्यादा प्योर होना चाहिए, तो और ज़्यादा तब प्योर होगा जब कैल्शियम ऑक्साइड के क्वांटिटी को आप ज़्यादा ले रहे हैं। यानी पहले 90% था तो अभी आप 95% ले रहे हैं तो आपका आ, और एक्स्ट्रा प्योर लाइम बनेगा। अब जब 95% इसका लाइम ही अब आप बढ़ा दिए, 5% और बढ़ा दिए तो क्ले आपका 5% और घट जाएगा। यानी पहले 10% था तो आपका 5% से लेस हो जाएगा क्ले, क्ले का क्वांटिटी, ठीक है। अब यहाँ पे इस क्वांटिटी को हम लोग बोलते हैं, आ, इस सीमेंट को हम लोग बोलेंगे फैट लाइम या वाइट लाइम, ठीक है। और थर्ड आपका बनता है friends impure lime. Impure lime नाम से ही पता है कि जिसमें मतलब इम्प्योरिटी ज़्यादा होगा, यानी कैल्शियम ऑक्साइड यानी लाइम की क्वांटिटी हम लोग का 70% से ज़्यादा होता है। इसमें क्ले का क्वांटिटी कितना होगा, 30% से कम होगा। ऐसा सीमेंट जो होता है वो हाइड्रोलिक लाइम होता है एक्चुअली, या ग्रे लाइम इसको बोलते हैं, या सिमिलर प्रॉपर्टी ऑफ ओपीसी की तरह होता है। ओपीसी सीमेंट में हम लोग का कितना होता है, 67% होता है, ठीक है। और यहाँ पे आपका कितना है लाइम के क्वांटिटी 70%। तो इसीलिए 3% का जो डिफरेंस है, इतना माइनर डिफरेंस के कारण या सिमिलर प्रॉपर्टी जो होता है ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट की तरह होता है, ठीक है। जो वॉल्यूम चेंज मैक्सिमम किस में होगा, फैट लाइम में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम चेंज होता है, उसके बाद क्विक लाइम में होता है, उसके बाद हाइड्रोलिक लाइम में होता है, उसके बाद ओपीसी में होता है, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग देख सकते हैं कि फैट लाइम कितना होता है, 95% होता है इसमें और क्विक लाइम में होता है 90% होता है और इसमें होता है 70% होता है और ओपीसी सीमेंट हमारा 67% मैक्सिमम होता है, ठीक है। और लाइम अरेंज को ध्यान में रखेंगे तो उसमें आपको वॉल्यूम चेंज मैक्सिमम भी पता चल जाएगा। अब यहाँ से हम लोग सेकंड जो पढ़ते हैं आपका क्या होगा, सिलिका। सिलिका का फार्मूला होता है फ्रेंड्स SiO2, ठीक है। इसका हम लोग कंपोजिशन जो लेते हैं सेवनटीन से 22% लेते हैं। और सिलिका जो रेस्पॉन्सिबल होता है एक्चुअली में किसके लिए, स्ट्रेंथ के लिए होता है, यानी hydration rate is also govern by silica, वो सिलिका के द्वारा ही मिलता है, ठीक है। पहला केस ले लिए हम लोग, सिलिका का क्वांटिटी अगर मान लीजिए 17% से कम ले लिए तो उस समय अल्टीमेट स्ट्रेंथ हमारा क्या होगा, कम हो जाएगा। अल्टीमेट स्ट्रेंथ आपका कम होगा तो chances of quick setting increase हो जाएगा। भाई ऑब्वियसली बात है कि टोटल कंपोजिशन जो होता है 100% होता है। अगर मान लीजिए कि सिलिका का कंपोजिशन घटा रहे हैं आप, यानी लाइम का कंपोजिशन एक्चुअली में 100% करने के लिए कहीं ना कहीं लाइम आप बढ़ा रहे हैं, तो लाइम जब बढ़ाइएगा तो क्या होगा, उस केस में जो होगा क्रैक्स आएंगे, क्रैक्स आएंगे तो ड्यूरेबिलिटी कम होगा, इसीलिए अल्टीमेट स्ट्रेंथ तो कम होगा ही होगा, लेकिन चांसेस ऑफ क्विक सेटिंग क्या होगा आपका बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि लाइम के क्वांटिटी आप बढ़ा रहे हैं एक तरह से सिलिका को जब घटा रहे हैं तो, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे सेकेंड केस जो होता है फ्रेंड्स SiO2 का, अगर मान लीजिए कि SiO2 का क्वांटिटी हम लोग 22% से ज़्यादा रख लिए तो यहाँ पे अल्टीमेट स्ट्रेंथ जो होगा आपका बढ़ जाएगा। अल्टीमेट स्ट्रेंथ आपका बढ़ रहा है यानी slow rate of hydration rate हो जाएगा, ठीक है। एक तरह से कह सकते हैं कि सिलिका के क्वांटिटी को हम लोग बढ़ा रहे हैं, यानी लाइम के क्वांटिटी को हम लोग घटा रहे हैं। लाइम के इसके लिए होता है आ, सीमेंट में बाइंडिंग प्रॉपर्टी का काम करता है, एक्चुअली में वही बाइंड करता है अदर इंग्रेडिएंट को, तो वही जो है एक्चुअली में उसको हम लोग कम कर रहे हैं, लाइम को कम करेंगे तो क्या हो जाएगा, स्लो रेट ऑफ हाइड्रेशन तो होना ही है, लेकिन quick setting will be prevent. इसमें क्या है एक्चुअली में हम लोग यहाँ पे सिलिका के क्वांटिटी को जब कम कर रहे थे तो लाइम के क्वांटिटी बढ़ा रहे थे, लाइम जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे तो चांसेस ऑफ क्विक सेटिंग बढ़ रहा था, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो है अगर मान लीजिए कि आप सिलिका के क्वांटिटी को बढ़ा रहे हैं तो एक्चुअली में क्विक लाइम के क्वांटिटी को आप घटा रहे हैं, तो जितना क्विक लाइम कम होगा तो क्विक सेटिंग उतना ही कम होना शुरू हो जाएगा, यानी प्रिवेंट हो जाएगा, quick setting will be prevent, ठीक है। इसका नोट्स लिखेंगे फ्रेंड्स, नोट्स आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। The silica govern the strength and hydration rate of cement. अब मान लीजिए कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन अगर आपका बना दिया कि सिलिका जो होता है, सिलिका गवर्न ऑप्शन में दे दिया, कहीं स्ट्रेंथ मतलब दिया है, हाइड्रेशन रेट की बात नहीं कर रहा, कोई एक ही दे दिया, या क्रैक्स दे दिया, या मतलब ड्यूरेबिलिटी दे दिया और कोई ऑप्शन में दे दिया, तो उस तरह के केस में जहाँ भी स्ट्रेंथ मिलेगा तो ऑप्शन में स्ट्रेंथ को टिक करेंगे, या तो स्ट्रेंथ नहीं देगा तो हाइड्रेशन रेट ज़रूर लिखा होगा, ठीक है। तो हाइड्रेशन रेट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वहाँ पे आप टिक करेंगे। और नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो होता है आपका एलुमिना का होता है। इंग्रेडिएंट जो होता है एलुमिना का तीन से आठ परसेंट होता है। इसमें पहला केस देखेंगे फ्रेंड्स, पहला केस में होता है L two O three govern किसके लिए होता है, तो हाइड्रेशन रेट ऑफ सीमेंट। हमने इसका बिल्डिंग मटेरियल का वीडियो फोर में प्रॉपर्टीज ऑफ बोगिस कंपाउंड में डिटेल एक्सप्लेनेशन उसको किए हैं, आप उस वीडियो को ज़रूर प्रिपेयर करें ताकि इसका डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पे अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, क्योंकि उसी का नेक्स्ट पार्ट है और उस पर फुली डिपेंडेंट है। 90% कॉन्सेप्ट वहीं का है, 10% मैं यहाँ पे रिज्यूम कर रहा हूँ। एल टू ओ थ्री जो है गवर्न आपका करता है हाइड्रेशन रेट ऑफ सीमेंट, और हाइड्रेशन रेट ऑफ सीमेंट जब गवर्न करता है और अर्ली स्ट्रेंथ भी एल टू ओ थ्री के कारण ही मिलता है, ठीक है। केस फर्स्ट है एल टू ओ थ्री, अगर मान लीजिए कि तीन परसेंट थ्री परसेंट से कम रखेंगे तो हाइड्रेशन रेट ऑफ सीमेंट का स्लो हो जाएगा। एक्चुअली में क्या है कि hydration rate of cement govern किसके द्वारा होता है, एल टू ओ थ्री को। उसी क्वांटिटी को आप कम कर रहे हैं एक्चुअली में तीन से आठ परसेंट होता है, तीन से आठ परसेंट होता है तो मिनिमम आपको तीन परसेंट लेना है, लेकिन आप यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि तीन परसेंट से कम कर रहे हैं, यानी हाइड्रेशन रेट ऑफ सीमेंट क्या कर रहे हैं आप, स्लो जो हाइड्रेशन रेट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है उसको कम ही तो कर रहे हैं एक तरह से आप, तो इसीलिए यहाँ पे लिखा गया कि hydration rate of cement is slow हो गया। अर्ली गेन ऑफ स्ट्रेंथ भी आपका घट जाएगा, तीन से आठ परसेंट में तो अर्ली गेन स्ट्रेंथ ही नॉर्मली देता ही देता है, लेकिन उससे कम कीजिएगा तो क्या होगा, अर्ली गेन स्ट्रेंथ भी ये घट जाएगा। तो इसका सेकंड केस हम लोग देखते हैं। सेकंड केस में क्या है, एल टू ओ थ्री जो है अगर मान लीजिए कि तीन से आठ परसेंट हम लोग का कंपोजिशन नॉर्मली लेना होता है, ठीक है, मैक्सिमम आप आठ परसेंट ले सकते हैं, लेकिन इसमें क्या कर रहे हैं कि हम लोग एट परसेंट से ज़्यादा कर दिए, तो एट परसेंट से ज़्यादा एल टू ओ थ्री ले लिए, एलुमिना के क्वांटिटी एट परसेंट से ज़्यादा किए, तो हाइड्रेशन रेट ऑफ सीमेंट तो बहुत फास्ट हो ही जाएगा, क्योंकि हाइड्रेशन रेट ऑफ सीमेंट के नाम से ही ये जाना जाता है, तीन से आठ परसेंट में हाइड्रेशन रेट ऑफ सीमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, और आठ परसेंट से और ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, यानी इस हाइड्रेशन रेट को और आप फास्ट कर रहे हैं, ठीक है, क्वांटिटी को बढ़ा के। तो जब जैसे रिएक्शन फास्ट होगा तो वहाँ जल्दी सेटिंग होगा, जल्दी सेटिंग के चक्कर में क्या हो जाएगा, आपका वॉल्यूम एक्सपेंशन होगा, वॉल्यूम एक्सपेंशन होगा तो क्रैक्स वगैरह आ जाएंगे, तो इसीलिए क्विक सेटिंग चांसेस आपका वहाँ पे बढ़ जाएंगे, ठीक है। तो नोट में यहीं पे बताया गया फ्रेंड्स कि एल टू ओ थ्री के क्वांटिटी को बढ़ाते गए बढ़ाते गए तो वहाँ पे क्या होगा, रैपिड श्रिंकेज होगा, रैपिड श्रिंकेज होगा तो आपका क्रैक्स बढ़ेंगे, और क्रैक्स बढ़ेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे क्या होगा, ड्यूरेबिलिटी आपका डिक्रीज करेगा, ठीक है। तो इस तरह से properties of ingredient of cement, ये मेरा इसका पहला पार्ट था। इसका नेक्स्ट पार्ट हम लोग अगले वीडियो में कंटिन्यू करेंगे, क्योंकि बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, इसलिए इस तरह से हमने फुली एक्सप्लेनेशन जो है प्रॉपर्टीज ऑफ इंग्रेडिएंट सीमेंट का एक्सप्लेन किया। आई होप आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, और फ्रेंड्स मुझे फुल मोटिवेशन मिले इसके लिए आप को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो आपके सामने लेकर आऊँ। Thank you.